नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर मौसम से जुड़ी है, जहां हम आपको मौसम के ताज़ा हाल बतलाने वाले हैं। जी हां, दरअसल राजधानी patna समेत Bihar के 25 जिलों में Alert जारी किया गया है और ये Alert लू को लेकर जारी किया गया है। मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी मिली है कि Bihar के 25 जिलों में लू जो है वो काफ़ी तेजी से चलने वाली है, जिसको लेकर उन्होंने लोगों को सावधान रहने को कहा है। दरअसल मौसम विभाग की तरफ से ये जानकारी मिली है कि राजधानी patna समेत Bihar के 25 जिलों में अब दोपहर के समय लू काफ़ी तेजी से चलेगी, जिसके कारण जो लोग हैं वो घर पर रहें, सावधान रहें, दोपहर में घर से बाहर ना निकले। अगर कोई ज़रूरी काम है तभी आप दोपहर में घर से बाहर निकले, अन्यथा आप अपने घर पर रहकर ही आराम करें। वहीं आपको बताते चलें कि मौसम विभाग की तरफ से ये भी जानकारी मिली है कि आने वाले दिनों में मौसम का जो हाल है ये ऐसा ही रहने वाला है, जिससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। patna समेत प्रदेश भर में पछुआ हवा के प्रभाव के बीच भारी गर्मी की स्थिति बनी हुई है। अगले 24 घंटे के दौरान राज्य के 25 जिलों में लू की स्थिति रह सकती है। हालांकि 21 अप्रैल से आंशिक राहत के आसार बने रहे हैं। 20 अप्रैल के बाद पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव दिख सकता है। उससे पहले भारी गर्मी की स्थिति बनी रहेगी। रविवार को patna, भागलपुर के सबौर और सुपौल में HeatWave यानी लू का असर देखने को मिला है। ऊपर रहा है। मौसम वैज्ञानिकी की बात करें तो उन, उनका कहना है कि पक्ष पछुआ हवा की मजबूत स्थिति और आर्द्रता में कमी आने के कारण लू जैसा हालत बना हुआ है। इस मौसमी प्रभाव को देखते हुए अगले चार दिनों तक प्रदेश में लू का प्रभाव बने रहने का अनुमान जताया गया है। वहीं प्रदेश के अधिकतम जिलों के अधिकतम तापमान सामान्य से एक से चार डिग्री अधिक रहेगी। प्रदेश में के दक्षिण भागों में गर्मी का विशेष असर देखने को मिलेगा। वहीं आपको बताते चलें कि तापमान में लगातार बढ़ोतरी से दुधारू पशु बीमार हो रहे हैं। दुधारू पशुओं का दूध सूखने लगा है। गाय के बछड़ों को अब बुखार हो रहा है। तो आ, मौसम जो है वो इंसानों के लिए नहीं बल्कि जानवरों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा असर दिखा रहा है। जहां जानवर जो है वो खास करके दुधारू जो जानवर हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा बीमारी देखने को मिल रही है। वहीं अगर इंसानों की बात करें, लोगों की बात करें तो मौसम की तरफ से ये जानकारी मिली है कि अभी HeatWave यानी कि लू का असर कुछ दिनों दिखने वाला है, यानी कि चार पाँच दिनों तक दिखेगा। साथ ही साथ बीस अप्रैल के बाद जो मौसम में कई तरीके के बदलाव देखने को मिलेंगे, उसके बाद शायद लोगों को थोड़ी राहत मिल सकती है। लेकिन अभी जो मौसम का हाल है उससे अब लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी होने वाली है। उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दोपहर के समय में लू भी काफ़ी तेज़ी से चल रही है। Bihar के 25 जिलों में ये Alert भी जारी कर दिया गया है। फिलहाल के लिए मौसम में इतना ही, और भी अन्य न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation.